हाय, आपका स्वागत है Onlystudy पर। आज हम पढ़ने वाले हैं यूनिट सेल, जो है क्रिस्टल जो है उसको हम ग्राफिक्स के जरिए पढ़ेंगे। तो हम आपके साथ देखेंगे कि ग्राफिक्स पर किस तरह से मैंने बताया है और उसी को यूँ समझिए कि मैं रिएक्शन दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि कॉपीराइट का ध्यान रखना पड़ता है, इसीलिए इस तरह से करना पड़ा है। और ऐसे लाइट भी नहीं है, लाइट चली गई है, इसीलिए मैं ग्राफिक्स ही बनाया आपके लिए कि ग्राफिक्स से कैसे समझाए। हालांकि part 4 हो गया, मैंने पूरा बता दिया है पूरे बोर्ड पर, बोर्ड आप दिख रहे हैं पीछे, मैंने लिख कर सब समझाया, उसका डिफिनेशन भी लिखा दिया है, पर आज को समझाने के लिए मैंने ग्राफिक्स का एक सहारा लिया है। तो देखते हैं हम ग्राफिक्स के कैसे हम बनाते हैं और कैसे होता है, ठीक है। और अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर कर दीजिए, और वो घंटा जो है, घंटा में अपना सर फोड़ लीजिए, ठीक है, ताकि वो घंटा बज जाए और कोई भी प्रसाद बने तो आपके पास पहले पहुंच जाए, मतलब नोटिफिकेशन चला जाए, ठीक है। तो इसी के लिए हम करते हैं। तो चलिए हम ग्राफिक्स देखते हैं। चलिए,
आज हम पढ़ने वाले हैं यूनिट सेल माने क्रिस्टल जालक। इसको ग्राफिक्स के जरिए समझेंगे कि किस तरह से होता है। देखिए, जितने भी क्रिस्टल लेटिक्स होते हैं एक एक यूनिट सेल से मिलकर बना होता है और एक यूनिट सेल में आठ गो परमाणु रहता है। तो आप जानेंगे कितने परमाणु का योगदान होता है। तो देखिए, एक परमाणु जो है इसको हम एटम बोल सकते हैं, आयन बोल सकते हैं, मॉलिक्यूल बोल सकते हैं, और जो एक एटम स्थान घेरा है उसे लेटिस पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हम एक यूनिट सेल लेंगे, आप देख सकते हैं ये ले लिए हम यूनिट सेल, यह है यूनिट सेल। यह एक घन की तरह दिख रहा है आपको, इसलिए इसको हम cubic unit cell बोलेंगे। Cubic unit cell कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, simple cubic unit cell, body centred cubic unit cell और फेस सेंटर्ड cubic cell. हम एक एक जानेंगे कि एक, एक यूनिट सेल बनाने में कितने का योगदान होता है परमाणुओं का। देखिए, ये आ गया सिंपल cubic unit cell. इसके बारे में हम आप देख सकते हैं, आप दिख रहा होगा आठ गो परमाणु है, लेकिन आठों का आठों योगदान इसमें नहीं दे रहा है। एक परमाणु का मात्र वन बटा आठ हिस्सा ही योगदान देता है आपको एक सिंपल cubic unit cell को बनाने में, ठीक है। एक को बनाने में एगो सिंपल cubic unit cell का योगदान होता है, आप देख सकते हैं। और ये सभी एक दूसरे से सटल रहता है, लेकिन आपको समझाने के लिए ये स्पेस दिया गया है एक दूसरे से। देखिए सट गया, अब इसको हम काटेंगे। देखिए एक परमाणु का वन बटा एट हिस्सा किस तरह से बच रहा है आपको देखने में मिल जाएगा। काटेंगे तो हटेगा, हटने के बाद एक कोना पर देखिएगा एक परमाणु का वन बटा एट हिस्सा ये आपको दिख रहा है। यह एक गोला की तरह है ना, तो गोला की तरह है, एक बटा आठवां हिस्सा एक कोना पर है, ठीक है, कॉर्नर पर। देखिए एक कटने के बाद ये हिस्सा बन गया आपको, और इसमें स्थान भी आपको दिख रहा है खाली। तो स्थान जो होता है ना, एक इस सभी परमाणु का बावन परसेंट ही स्थान घेरता है cubic unit cell का। इसमें आपको बीच में खाली दिख रहा होगा, मतलब अड़तालीस परसेंट खाली रहता है और बावन परसेंट स्थान घिरल रहता है, ठीक है।
तो ये है आपको सिंपल cubic unit cell की बात। अब देखते हैं कितने परमाणु का योगदान होता है। तो हर कोना पर एक परमाणु का वन बटा एट हिस्सा, तो आठ गो है तो एट गुने वन बटा आठ, मतलब एक परमाणु का योगदान होता है सिंपल cubic unit cell को बनाने में, आप देख सकते हैं। और बावन परसेंट स्थान घेरता है, मतलब अड़तालीस परसेंट स्थान खाली रहता है, इसीलिए किसी से रिएक्शन करता है ना तो यही स्थान में जाकर घुसता है, ठीक है। तो चलिए अब हम पढ़ेंगे body cubic unit cell. Body cubic unit cell में आप देख रहे हैं सभी कोना पर परमाणु होता है और साथ ही एक केंद्र पर भी परमाणु होता है। इसी को तो हम ज्यामितीय है ना, ज्यामिति की तरह है कि ना, ये घन एक ज्यामितीय में क्या चैप्टर है, इसलिए ज्यामिति के आधार पर हम पढ़ रहे हैं क्रिस्टल को प्रकार। तो देखिए body centre cubic unit cell में आपको हर कोना पर एक एक परमाणु दिख रहा है, पर एक परम, हर कोना पर एक परमाणु का वन बटा एट हिस्सा ही योगदान में है और एक सेंटर में है। तो हर कोना पर वन बटा आठ, आठ गो कोना है तो आठ गुने वन बटा आठ, मतलब एगो कोना पर हो गया। और बीच में आपको दिख रहा है पूरा के पूरा है, मतलब किसी भी काटने के बाद हटा नहीं। देखिए काटने में थोड़ा सा भी इसमें से जियान नहीं हुआ, मतलब एगो टोटल लग गया कोना पर एगो, मतलब दो गो। इस body centre cubic unit cell को बनाने में दो गो परमाणु का योगदान होता है और यह स्थान कितना घेरता है, अड़सठ परसेंट स्थान घेरता है body centre cubic unit cell, अड़सठ परसेंट, ठीक है। अब घटा लीजिएगा कितना परसेंट बच रहा है खाली, तो अड़सठ परसेंट स्थान घेरता है body centre cubic unit cell को बनाने में। और कितने परमाणु का योगदान होता है बनाने में, तो दो गो का। कैसे होता है आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए यहाँ पर समझ सकते हैं आप, आठ गो कॉर्नर है, एक कॉर्नर पर वन बटा आठ एटम्स, आप प्लस तो इसको गुना करिएगा तो वन एटम आया। अब आप सेंटर पर आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा जाएगा आपको सेंटर पर कितने परमाणु का योगदान होता है, तो सेंटर पर तो एक एक आपको दिखे रहा है, एक है। देखिए number of atoms presence of centre of the cubic, एगो है तो टोटल हो गया दो गो परमाणु का योगदान होता है बॉडी सेंटर cubic यूनिट्स को बनाने में, और अड़सठ परसेंट स्थान घेरता है आपको यह body centred cubic unit cell. चलिए अब तीसरा है आपका face centred cubic unit cell. Face centred cubic unit cell को आप देख सकते हैं, इसमें क्या होता है कि आठों कोना परमाणु होता है, उसके साथ साथ इसके फलक पर भी होता है परमाणु। और फलक पर क्या होता है कि एक परमाणु का वन बटा टू हिस्सा ही योगदान में आता है, वन बाई टू मतलब अर्धगोला योगदान में देता है। तो छः गो इसमें फलक है, आप देख सकते हैं छः गो फलक, तो एगो पर वन बाई टू हिस्सा एक फलक पर, तो छः गो फलक है तो वन बाई टू गुने छः मतलब तीन गो परमाणु का योगदान हो गया। देखिए आप यह हिस्सा जी आपको दिख रहा है हरा हरा, उसी को काट कर बीच वाला निकालेंगे, साइड वाला हट जाएगा और यह दूसरे यूनिट सेल के साथ योगदान करके वो बना लेगा अपना दूसरा, ठीक है ना।
चलिए देखिए, काटने के बाद आपको हिस्सा दिख रहा है, देखिए घूमने के बाद दिख रहा है आपको एक अर्धगोला की तरह है कि नहीं बीच में। तो कोना पर एक परमाणु का योगदान और फलक पर तीन गो। कैसे हुआ आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि कोना पर एक कोना पर one by two, one by eight योगदान देता है, आठ गो कोना है तो आठ गुने वन बाई एट, तो काटिएगा तो वन आएगा। फलक पर एक फलक पर वन बाई टू परमाणु का योगदान होता है और छः गो फलक है तो वन बाई टू गुने छः is equal to three, three परमाणु का योगदान हो गया और कोना पर एक गो, मतलब चार गो कुल। और इसमें जो स्थान घेरल रहता है आपको काफ़ी दिख रहा होगा, कम ही स्थान बच रहा होगा, मतलब चौहत्तर परसेंट स्थान ये घेर लेता है। कौन? Face centred cubic unit cell, ठीक है, चौहत्तर परसेंट स्थान घेर लेता है। तो खाली कितना है आप घटा लीजिएगा चौहत्तर में, मतलब छब्बीस परसेंट खाली है। आप देख सकते हैं कितने परमाणु का योगदान होता है, देख लीजिए आप, यहाँ पर लिखा जा रहा है नंबर ऑफ एटम्स और फेस पर कितना है एटम्स, छः गो फेस है तो वन बाई टू गुने सिक्स। काटने के बाद देखिए यह, यह इस रूप में है, इसको सटा हुए के रूप में समझाने के लिए दूरी दिया गया है और ये काटने के बाद इतना आया है। तो ये रहा आपका cubic unit cell, unit cell का पूरा डिटेल, ठीक है। आपको अच्छा लगा है तो शेयर करिए, लाइक करिए और इस तरह से आप पढ़िएगा तो पूरे जीवन भर नहीं आप भूल पाइएगा, आपको हमेशा हमेशा के लिए याद रहेगा। आपको समझाने के लिए थोड़ा सा और भी मैं कोशिश करूँगा, हालांकि इसी से आपको पूरा समझ में आ गया होगा, है ना। तो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, हाँ, और अपने दोस्तों के पास शेयर करिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जितने भी पार्ट इसके हैं वन से लेकर इस चौथा पार्ट का ही थोड़ा सा मैं ग्राफिक्स के जरिए समझाया हूँ। तीन पार्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक है या आई बटन में है, वहाँ से देख सकते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं cubic unit cell, इसका किस तरह से ओरिजिन है। देखिए जितने भी क्रिस्टल हैं वो सभी cubic unit cell से ही मिलकर, एक एक cubic unit cell से मिलकर बना होता है। आपको पहले वीडियो में, आपको पहले ग्राफिक्स में मैंने बता रखा है किस तरह से वो सजा होता है। आज हम पढ़ेंगे cubic unit cell तीन प्रकार के, कौन सा? Simple cubic unit cell, body cubic unit cell और face centre cubic unit cell. तो एक एक करके हम पढ़ेंगे, ठीक है। और आप देख सकते हैं ये आपको दिख रहा है एक दूसरे से सटल रहता है, हालांकि समझाने के लिए आपको बीच में आपको यह स्पेस दिया गया है, ठीक है। तो कैसे कैसे होता है वो आपको समझेगा, कितने परमाणुओं का योगदान होता है, कितने स्पेस घेरता है, कितना खाली रहता है, यह समझिएगा। देखिए सिंपल cubic unit cell यह पहला है, आठ गो कोना है, आठों कोना पर एक एक परमाणु है, पर कितने परमाणुओं का योगदान होता है बनाने में आपको यह पूरा डिटेल आपको ये ग्राफिक्स से ही आपको पता चलेगा एकदम आसानी से। तो ये देख सकते हैं आप, एगो सिंपल cubic unit cell है यह। अब यह किस तरह से कटेगा, छटेगा, छटने कटने छटने के बाद किस तरह से ये कितने परमाणु का योगदान होगा यह मैं बताऊंगा ग्राफिक्स में ही। देखिए काट दिए एक हिस्सा नीचे से, उस साइड से, फिर इस साइड से, फिर बगल से, यह बन गया आपका सिंपल cubic unit cell, ठीक है। अब आ, एगो परमाणु का देखिए अनेकों होता है एक दूसरे से सट के बना रहता है, एगो क्रिस्टल लेटिक्स बना देगा, पर एगो हिस्सा जो है देख रहे हैं आप, इसको हम बोलते हैं सिंपल cubic unit cell, ठीक है। अनेकों cubic unit cell से मिलकर बना होता है क्रिस्टल, लेकिन एक हिस्सा को देखिए कितने हर कोना से आपको ले रहा है, ऐसे देख सकते हैं आप कितने परमाणु का योगदान हुआ। देखिए आठ कटने के बाद वाला ही मिलाया है तो एगो परमाणु बन गया कि नहीं, मतलब एक परमाणु का योगदान होता है सिंपल cubic unit cell को बनाने में। और स्थान बावन परसेंट स्थान घेरता है एगो cubic unit cell बनाने में, एगो घन की तरह रहता है, तो मतलब अड़तालीस परसेंट खाली रहता है। आप देख सकते हैं कितना है कॉर्नर, कितना है कॉर्नर्स नंबर सिक्स, छः गो कॉर्नर है, है ना। तो अब कॉर्नर अब इसी तरह से कि, कितना होगा और अब हम अगला पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, body centred cubic unit cell. Body cubic centre में क्या होता है, body centred cubic unit cell में आठों कोना पर होता है, एगो बीच में परमाणु होता है, और इसमें कितने परमाणु का योगदान होता है, तो दो गो। अब किस तरह से आप देख सकते हैं, देखिएगा आपको ये किस तरह से कटा हुआ भाग हटने के बाद यह सब मिलेगा एक दूसरे से। तो मात देखिए काट दिया बगल से, साइड से, ऊपर से, नीचे से, देखिए फिर ही मिला रहा है एक दूसरे से सारे कटे हुए भाग। देखिए दो परमाणु का योगदान हुआ कि नहीं, अर्थात बॉडी cubic unit cell में दो परमाणु का योगदान होता है, और यह बॉडी में अड़सठ परसेंट, कितना अड़सठ परसेंट स्थान घेरले रहता है, अर्थात बच कितना गया बत्तीस परसेंट स्थान खाली रहता है body centre cubic unit cell में। उसको बी सी सी से शॉर्ट में बोलते हैं। अब आ गया F C C. F C C में क्या होता है कि सारे कोना पर परमाणु होता है, साथ साथ उसके फेस पर परमाणु उपस्थित होता है, सेंटर में नहीं, फेस पर, फेस मतलब फलक पर, ठीक है। और फलक पर किस तरह रहता है, और ये इसको भी हम काटेंगे, काटने के बाद जो एक आकार बनेगा वही होगा face centre cubic unit cell. देख लीजिए साइड बगल ऊपर नीचे काट दिया। अब देखिए मिला रहा है कितने परमाणु का योगदान है, मिला दिया। देखिए फेस पर तीन गो और कोना पर एक गो, मतलब चार गो परमाणु का योगदान होता है face face cubic unit cell को बनाने में। और स्थान कितना घेरता है, चौहत्तर परसेंट स्थान घेरता है face centre cubic unit cell को बनाने में, ठीक है। चौहत्तर परसेंट अर्थात छब्बीस परसेंट स्थान खाली रहता है, इसको शॉर्ट में एफ सी सी बोलते हैं, ठीक है। और सिंपल cubic unit cell को शॉर्ट में एस सी सी बोलते हैं। देख सकते हैं आप, इसको भी मैंने सजा रखा है, ये एक परत हुआ, स्थान दिख रहा है खाली है कि नहीं स्थान, वो स्थान लाल बत्ती बढ़ रहा है, उसमें स्थान खाली है, मतलब अब किस प्रकार का यूनिट सेल है उस वो निर्भर करेगा। देखिए दूसरा फलक सजा दिया, ये सिंपल cubic unit cell को ही समझा रहे हैं। इसमें का एक हिस्सा हम ले लिए, काटने के बाद देखिए, काटने के बाद एक तैयार होगा आपको एगो unit simple cubic unit cell. देखिए हट गया, देखिए एगो बन दिख रहा है आपको, और जो इसमें स्थान आपको दिख रहा है यह कितना खाली है, मतलब बावन परसेंट घिरा हुआ है तो अड़तालीस परसेंट वो खाली हिस्सा है, जो कटने के बाद वाला कोना कोना है वो सब मिलाकर बावन परसेंट है। और दूसरा आप देख सकते हैं, आप दूसरा एक लेयर, दूसरा लेयर और तीसरा लेयर। अब तीसरा लेयर ये आपको body centred cubic unit cell को समझाने के लिए रखा गया। देखिए काट रहा है, काटने के बाद जो एक आपको हिस्सा दिखेगा वह दिखेगा आपको body centred cubic unit cell. इसमें भी कुछ स्थान दिख रहा होगा, इसमें चौहत्तर परसेंट नहीं, यह क्या है बॉडी सेंटर cubic सेल है, तो इसमें अड़सठ परसेंट स्थान घेरल रहता है। ठीक है, अब, अब आप देख सकते हैं वो स्थान दिख रहा है, ये समझाने के लिए फेस cubic unit cell, ये पहला परत का स्थान दिख रहा है आपको घिरा हुआ, देखिए दूसरा परत हुआ, तीसरा परत हुआ, और इसमें से हम काटेंगे तो आपको फेस cubic unit cell तैयार हो जाएगा। देखिए सब ओर से काटने के बाद हट जाएगा पूरा ना, तो आप देखिएगा एक फेस cubic unit cell किस तरह का है। यह पहले भी ग्राफिक्स में मैंने बता रखा है। देखिए दिख रहा है फलक पर कितना वन बाई टू और केंद्र कोना पर एगो। देखिए आप समझ सकते हैं इस तरह से आपको, और किस तरह से परमाणु का योगदान होता है, कितना स्थान घेरता है, ये समझा दिए। देखिए यह सभी मिलकर है। यह जो है नाइट्रोजन का है, नाइट्रोजन ऑक्साइड का, सॉरी यह किसी परमाणु का है। उजला वाला परमाणु जैसे नाइट्रोजन हुआ, उसका परमाणु का साइज सभी का सेम होगा। जैसे नाइट्रोजन बोल दिया, ऑक्सीजन का परमाणु होगा उस सबका सेम होगा, लेकिन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का परमाणु का साइज जो है वो सेम नहीं होता है। ठीक है, तो आप समझ समझिएगा कि हर एलिमेंट का परमाणु का साइज सेम होता है, पर एक दूसरे से देखिए एन ए सी एल का था, एन ए सी एल का था, सोडियम का था और क्लोरीन का था। और यह देख सकते हैं यह भी एक परमाणु का है, एक दूसरे से मिलकर किस तरह से रहता है और किस रूप में सच कर रहता है, यह आपको दिखाने को मिलेगा। तो सिंपल cubic unit cell के रूप में रहता है आपको कौन सा, एन ए सी एल। ठीक है, चलिए अब एन ए सी एल का बात हो गया। और यह भी आपको, यह भी एक, एक परमाणु ही मिलकर बना हुआ है और किस तरह से बना है और किस, किस परमाणु का है, देखिए सभी एक दूसरे से सटल रहता है। और इसको भी आप काटिएगा तो एक फेस बॉडी फेस वाला है, देखिए अब ये काटने के बाद ही ये फेस वाला है, देखिए फेस जैसा है कि नहीं, उसी तरह यह
का योगदान रहा। ठीक है, कितना स्थान घेरा है उसके बारे में ग्राफिक्स में चर्चा नहीं है, पर मैंने मुंह से अपना बताया है आपको। उसका स्थान भी, जो स्थान घेर रहा है ना, उसको हम संकुचन, संकुलन क्षमता बोलते हैं। क्या बोलते हैं? संकुलन क्षमता। पूछ देगा कि सिंपल cubic unit cell का संकुलन क्षमता कितना होता है, कितना होता है? तो बावन परसेंट होता है, मैंने आपको बताया है। बोलेगा कितना खाली रहता है स्थान, डायरेक्ट बोल देगा कितना स्थान पकड़े रहता है, घेरे रहता है, तो बावन परसेंट खाली कितना रहता है, तो आपका अड़तालीस परसेंट। इसी तरह बॉडी cubic unit cell में भी था, कितने परसेंट स्थान घेर रखा था, तब बॉडी में क्या था आपको, वो सेंटर पर था, तो वो अड़सठ परसेंट स्थान घेर रहा था, और जो खाली कितना है घटा लीजिए अड़सठ में से, मतलब बत्तीस परसेंट स्थान खाली रहता था बॉडी cubic unit cell में, ठीक है। और फेस cubic unit cell को क्या था, फेस cubic unit cell जो फलक पर रहता था परमाणु, ठीक है, तो वो कितना स्थान घेरता था, वह घेरता था चौहत्तर परसेंट और छब्बीस परसेंट स्थान खाली रहता था, ठीक है। सिंपल cubic unit cell को शॉर्ट में क्या बोलते हैं हम, एस सी सी, ठीक है। और बॉडी cubic unit cell को शॉर्ट में क्या बोलते हैं हम, बी सी सी, छोटा वाला बी सी सी, ठीक है। और फलक वाला छोटा वाला ही कर, यूज करिएगा एफ सी सी, फलक क्यूबिक ना, फलक centred cubic unit cell F C C, body centred cubic unit cell B C C, और सिंपल cubic unit cell या primitive cubic unit cell S C C, ठीक है। ये था आपको पूरा समझाने के लिए। और बात रह गया आपका वो उनके भुजा का बारे, मतलब जो आर है ए इक्वल टू वो हिस्सा किस तरह से रिलेशन है, उसको मैंने पहले ही वीडियो में आपको समझा रखा है कि सिंपल cubic unit cell में क्या होता है, ए बराबर two R equal to D, equal to D क्यों होगा, क्योंकि टू आर मतलब त्रिज्या का दुगुना होता है व्यास, इसीलिए डी, डी से ही ना डिनोट करते हैं व्यास को। चलिए तो ये था, अच्छा लगा। देखिए यहाँ नहीं, ये अब समझ में नहीं आएगा तो कहीं भी आप चले जाइए, कहीं भी आप नहीं समझ पाइएगा, पूरे जीवन भर नहीं समझ पाइएगा। और यह समझ गए तो पूरे सात जन्म तक आपको याद रहेगा, कभी भी नहीं बोर पड़ेगा आपको, पूरे सात जन्म तक याद रहेगा। इस तरह से अगर आप पढ़ना शुरू करते हैं तो। चलिए, अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और जो घंटवा है उसको भी दबा दीजिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास पहले चला जाए। Thanks for watching my video, thank you.